नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Quick Selection Tool के बारे में। जैसा नाम वैसा काम। इस टूल की मदद से हम एक अच्छे रिजल्ट के साथ क्विकली सिलेक्शन कर सकते हैं। दूसरे शब्दों में ये लेसो टूल, मैजिक वैंड और ब्रश का कॉम्बो है, ऐसा कह सकते हैं। जिस तरह से ड्राइंग पेपर पे पेंटिंग ब्रश से हम पेंटिंग करते हैं, उसी तरह से हम यहाँ पे भी माउस की मदद से कर्सर को घुमाकर सिलेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए इसे प्रैक्टिकली करके देखते हैं। Quick Selection Tool को सिलेक्ट करने के लिए टूल्स पैनल पे जाएंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करके Quick Selection Tool सिलेक्ट करेंगे। अगर आप टूल्स पैनल से इस टूल को सिलेक्ट करना नहीं चाहते तो कीबोर्ड से W की प्रेस करते ही Quick Selection Tool एक्टिवेट हो जाएगा। W इसका शॉर्टकट है। अब हम ऑप्शंस बार पे चलते हैं। यहाँ पे पहला ऑप्शन है न्यू सिलेक्शन, इससे हम न्यू सिलेक्शन कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है ऐड टू सिलेक्शन, इस ऑप्शन की मदद से सिलेक्शन में और सिलेक्शन ऐड कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन है सब्ट्रैक्ट फ्रॉम सिलेक्शन, इस ऑप्शन की मदद से सिलेक्शन में से किसी भाग को रिमूव कर सकते हैं। अब नेक्स्ट ऑप्शन है ब्रश पिकर। यहाँ से आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ब्रश का सेटिंग कर सकते हैं। आप यहाँ से ब्रश की साइज छोटी या बड़ी कर सकते हैं, या फिर कीबोर्ड से ब्रैकेट की का यूज़ करके भी ब्रश की साइज सेट कर सकते हैं। लेफ्ट ब्रैकेट से ब्रश की साइज छोटी होगी और राइट ब्रैकेट से ब्रश की साइज बड़ी होगी। जब हमें किसी छोटे से पोर्शन का सिलेक्शन करना होता है तो ब्रश की साइज छोटी रखेंगे और जब हमें बड़े हिस्से को सिलेक्ट करना है तो ब्रश की साइज बड़ी रखेंगे। सैम्पल ऑल लेयर्स, अगर आपकी इमेज के लिए मल्टीपल लेयर्स है और आप चाहते हैं कि सभी लेयर्स से सिलेक्शन हो तो इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिए। अगर आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट नहीं करेंगे तो जो भी लेयर आपने सिलेक्ट किया होगा सिर्फ उसी लेयर से ही सिलेक्शन होगा। नेक्स्ट ऑप्शन है ऑटो एनहांस। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने से सिलेक्शन किए हुए भाग की एजिस बेटर और स्मूथ रहती है। अगर आपके कंप्यूटर का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है तो ये प्रोसेस के लिए थोड़ा वक्त लेगा। और लास्ट में refine edge option, refine edge में जाके सिलेक्शन की एजिस को एडजस्ट कर सकते हैं। इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में देखेंगे। अब हम इस कॉर्नर से सिलेक्शन की शुरुआत करते हैं। जिस तरह से हम पेंटिंग करते हैं उसी तरह से माउस से कर्सर को ड्रैग करके आगे ले जाना है। जैसे जैसे हम कर्सर को ड्रैग करके आगे ले जाएंगे सिलेक्शन होता जाएगा इस तरह से।
अब यहाँ पे और यहाँ पे ओवर सिलेक्शन हो गया है। इसे ठीक करने के लिए ऑप्शंस बार से subtract from selection option select कर सकते हैं या फिर ऑल्ट की प्रेस करके इस ऑप्शन को एक्टिवेट कर सकते हैं। जैसे ही हम ऑल्ट की प्रेस करेंगे, हमारे कर्सर की साइन प्लस में से माइनस हो जाएगी। अब ऑल्ट की को प्रेस रख के सिलेक्शन शुरू करना है और सिलेक्शन शुरू हो जाने के बाद ऑल्ट की रिलीज़ कर सकते हैं। अब आपको धीरे धीरे यहाँ पे एजिस पे कर्सर को मूव करना है और इसके साथ ही ओवर सिलेक्शन रिमूव होता जाएगा। इस तरह से अब रिफाइन एज ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं और इस ऑप्शन की मदद से सिलेक्शन की एजिस को एडजस्ट करते हैं। अब यहाँ पे एज डिटेक्शन में स्मार्ट रेडियस को सिलेक्ट करता हूँ और रिफाइनमेंट एरिया की साइज़ एडजस्ट करता हूँ और ओके। अब यहाँ पे बैकग्राउंड को चेंज करने के लिए सिलेक्शन को इन्वर्स करना पड़ेगा। इसके लिए सिलेक्ट में जाएंगे और इन्वर्स ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसका शॉर्टकट है shift plus control plus I. अब सिलेक्शन पे जाके राइट क्लिक करेंगे और select via copy option select करेंगे। इसके साथ ही सिलेक्शन कॉपी होके नए लेयर में सेव हो जाएगा। अब इस बैकग्राउंड लेयर को मैं ऊपर मूव कर देता हूँ और इसके साथ ही बैकग्राउंड चेंज हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।